Hello students, welcome to get knowledge spread knowledge. This is Divya Maheshwari. Students, आप सीख रहे हैं कंप्यूटर की टेराबाइट बुक का क्लास सेवन का चैप्टर टू, जिसका नेम है calculations in Excel 2016। और आज की वीडियो में हमारा टॉपिक रहेगा, हम जानेंगे Cell and Cell Refrences के बारे में एंड यूजिंग अ formula, और एक formula को यूज करना भी हम इसी वीडियो में सीखने वाले हैं। So without wasting a time let's begin. So students, ये चैप्टर बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, इसे बहुत ही ध्यान से भी समझना है आपको, क्योंकि ये कैलकुलेशन बेस है और Excel 2016 जो कि लेटेस्ट वर्जन है इस पर हम सीखने वाले हैं। और यहाँ इसका इंटरफेस दिखाया गया है, कुछ इस तरह का इंटरफेस हमारे Excel का होगा, जिसके अंदर यहाँ पर टैब होंगे, टाइटल बार होगा एंड रिबन होगा। This is the ribbon part and यहाँ पर formula बॉक्स आ जाएगा। This is formula box. देखिए यहाँ पर एफ एक्स लिखा हुआ है, ये formula बॉक्स है जहाँ पर formula लगाएंगे हम। एंड ये शीट आ जाएगी हमारी, यहाँ पर शीट आ जाएगी। एंड यहाँ से हम शीट को इंक्रीज और डिक्रीज कर सकते हैं, यहाँ से डिलीट भी कर सकते हैं और इंक्रीज भी कर सकते हैं। और ये सभी हमारे ग्रुप्स आ जाएंगे, जैसे कि clipboard group, font group, alignment, और ये हमारे Cell का रेफरेंस देगा कि कौन से Cell पर हम इस समय हैं। सो, चलिए इसे समझते हैं। यहाँ पर यह भी बताया गया कि आप इस चैप्टर में क्या-क्या सीखने वाले हैं। आप इसमें सीखेंगे फॉर्मूलाज के बारे में, फंक्शंस के बारे में एंड एरर रिजल्ट्स के बारे में। सो, सबसे पहले हम इंट्रोडक्शन में जानते हैं Excel में क्या बताया जाएगा। यहाँ पर mathematical formulas and executing functions are unique feature. देखिए यहाँ बताया गया कि मैथमेटिकल फॉर्मूलाज जो होते हैं और एग्जीक्यूटिंग जो फंक्शंस होते हैं वो यूनिक फीचर होते हैं माइक्रोसॉफ्ट Excel के। जो माइक्रोसॉफ्ट Excel है उसमें मैथमेटिकल formula के लिए स्पेशली उसे यूज़ किया जाता है और फंक्शंस को एग्जीक्यूट करने के लिए इसे यूज़ किया जाता है। तो इसीलिए ये दोनों ही यूनिक फीचर हैं Excel के अंदर। A formula is a set of mathematical instruction. एक formula मैथमेटिकल इंस्ट्रक्शन का एक सेट होता है। जैसे मैथ्स में कोई भी formula बनता है तो उसमें मैथमेटिकल इंस्ट्रक्शंस होती हैं, इसी तरह से Excel में भी मैथमेटिकल इंस्ट्रक्शन के सेट को formula कहते हैं। They can be used in Microsoft Excel to perform calculation. ये माइक्रोसॉफ्ट Excel में calculation को करने के लिए यूज किए जा सकते हैं। ये जो फॉर्मूलाज हैं ये यूज किए जा सकते हैं माइक्रोसॉफ्ट Excel में कोई भी calculation करने के लिए। A formula usually consist of an operand and operator. एक formula में यूजुअली एक ऑपरेंड और एक ऑपरेटर होता है। अभी ऑपरेंड और ऑपरेटर क्या होते हैं? देखिए ऑपरेंड होता है जिस वैल्यू को आप कैलकुलेट करना चाहते हैं formula में, उस वैल्यू को ऑपरेंड बोलते हैं। एंड ऑपरेटर होता है जो आप ऑपरेटर्स यूज करते हैं, जैसे प्लस, माइनस, मल्टीप्लिकेशन, तो ये सभी ऑपरेटर्स होते हैं। तो जो ऑपरेटर्स होते हैं वो formula में यूज किए जाते हैं, बिना ऑपरेटर के तो formula चलेगा ही नहीं। Formula is typed in the cell of the worksheet और in the formula box with equals to sign in front. अब देखिए यहाँ बताया गया है कि जो formula टाइप किया जाता है एक वर्कशीट के Cell में या फिर formula बॉक्स में, मैंने अभी आपको दिखाया था कि formula बॉक्स होता है, तो या तो formula बॉक्स में या वर्कशीट के Cell में जब टाइप किया जाता है तो उस formula के सामने इक्वल्स टू का साइन लगाया जाता है। जो इक्वल टू साइन है ये लगाया जाता है। A formula can contain a set of values, cell references, functions. एक formula में क्या क्या हो सकता है? एक formula में वैल्यू का सेट हो सकता है, मीन्स जिस वैल्यू को आप कैलकुलेट करना चाहते हैं वो हो सकता है, Cell Refrences हो सकते हैं, फंक्शंस हो सकते हैं जिनसे आप कैलकुलेट करना चाहते हैं, और ये सभी एक ऑपरेटर के साथ हो सकते हैं, बिना ऑपरेटर के भी हो सकते हैं। If in case you do not type equals to sign, ये इन केस यदि आप इक्वल टू साइन को टाइप नहीं करते हैं तो क्या होगा, then Microsoft Excel treats the formula as a text entry. तो माइक्रोसॉफ्ट Excel उस formula को एक टेक्स्ट एंट्री के रूप में ट्रीट करता है, मीन्स वो उसे formula नहीं मानेगा, उसे एक टेक्स्ट मानेगा। सो नाउ जानते हैं Cell and Cell References के बारे में। आखिर ये Cell and Cell References होते क्या हैं। The data that you will use with the formula can be placed in a single cell or range of cells in a worksheet. Data जो कि आप एक formula के साथ यूज़ करेंगे, जब आप Excel में formula लगाएंगे उसमें डाटा यूज़ करेंगे, तो वो एक वर्कशीट में एक सिंगल Cell में या रेंज ऑफ Cell में प्लेस किया जा सकता है। The value in the cells और range of cells references are use to evaluate the result. In cells में या सेल्स की रेंज में जो वैल्यू होती है उसका यूज रिजल्ट को इवेल्युएट करने के लिए किया जाता है, रिजल्ट को निकालने के लिए किया जाता है। Instead of giving individual cell references, you should provide a range of cell. Cell references को इंडिविजुअली देने के बजाय, मीन्स अलग-अलग देने के बजाय आपको इस Cell की रेंज प्रोवाइड करानी चाहिए। कंसिडर द गिवन एग्जाम्पल. दिए गए एग्जाम्पल से इसे समझते हैं कि कैसे हम इंडिविजुअली ना देकर Cell की रेंज को प्रोवाइड करा सकते हैं। देखिए ए एग्जाम्पल में दिया गया है the cell is column K and row 8। जो Cell है कॉलम के में और उसकी रो 8 है, तो अब इसमें जो Cell का रेफरेंस दिया जाएगा, जो रेंज दी जाएगी वो दी जाएगी के एट। तो इससे वो के एट का जो Cell है वो रेंज में आ जाएगा Cell की। देन बी है the range of cells is column M and rows 5 to 30। अब देखिए ये काफ़ी बड़ी रेंज है जिसमें एम कॉलम में हमें 5 रो से 30 रो तक सेलेक्ट करना है, मीन्स रेंज देनी है Cell की। तो उसमें हम कैसे देंगे, हम यहाँ पर इस तरह से लिख सकते हैं एम फाइव कॉलन, ये कॉलन का मार्क होता है, आपके कीबोर्ड में भी होता है, एंड एम थर्टी तक दे दिया कि एम जो कॉलम है उसकी 5 रो से लेकर 30 रो तक रेंज आनी है। तो इस तरह से हम इसकी रेंज ले सकते हैं Cell की। अब देखिए नेक्स्ट एग्जाम्पल दिया गया है the range of cell in row 3 and column A to E. Column A से लेकर ई तक के सेलेक्ट करने हैं और उसमें थर्ड रो के सभी सेल्स को हमें रेंज में लेना है। तो इसके लिए हम कैसे लिखेंगे, ए थ्री कॉलन ई थ्री। तो इस तरह से क्या होगा कि ए थ्री का मीन्स क्या हुआ, ए थ्री का मीन्स हुआ ए तो हमारा कॉलम है और थर्ड रो है, एंड ई हमारा कॉलम है, थर्ड रो है, तो ए से लेकर ए थ्री से लेकर ई थ्री तक के सभी कॉलम्स उसमें रेंज में आ जाएंगे। देन नेक्स्ट एग्जाम्पल है all the cell in row two. Row two के सभी सेल्स को अगर हमें रेंज में लेना है तो हमें कैसे लिखना होगा, two colon two. And then last example है all cells in column E to F. E से लेकर एफ तक के सभी कॉलम्स के सभी सेल्स को हमें रेंज में लेना है तो हमें उसके लिए कैसे लिखना होगा, ई कॉलन एफ। सो इस तरह से आप प्रोवाइड करा सकते हैं सेल्स की रेंज को। सो चलिए जानते हैं यूजिंग अ formula, एक फॉर्मूले का यूज करना किस तरह से हम Excel में एक formula यूज करते हैं। A formula can be a simple one with a single operator और a complex one with multiple operator. एक formula एक सिंगल ऑपरेटर के साथ सिंपल भी हो सकता है और मल्टीपल ऑपरेटर के साथ कॉम्प्लेक्स भी हो सकता है, मीन्स कठिन भी हो सकता है। It must start with an equal to sign. यह एक इक्वल टू साइन के साथ स्टार्ट होना चाहिए। देखिए यहाँ पर दिखाया भी गया है, ये इक्वल टू का साइन आप सभी लोग जानते हैं, मैथ्स सभी बच्चे पढ़ते हैं तो सबको पता होता है कि इक्वल्स टू का साइन क्या होता है। तो इसके साथ ही स्टार्ट होता है Excel के अंदर formula. To calculate the sum of numbers follow this steps. Numbers का जोड़ कैलकुलेट करने के लिए हमें कुछ स्टेप्स फॉलो करने होंगे, मीन्स नंबर्स का सम करना है हमें। तो उसके लिए क्या स्टेप है? स्टेप वन है to enter formula. Formula enter करने के लिए इधर क्लिक इन formula बार, या तो आपको formula बार पर क्लिक करना होता है, और double click the cell where you wish to get the result, या फिर आपको जहां पर भी रिजल्ट प्राप्त करना है वहां पर उस सेल में डबल क्लिक करना होता है। मीन्स दो तरीके बताए हैं, या तो आप formula बार में कर सकते हैं। देखिए स्टेप वन में, ये स्टेप वन है, ये formula बार होता है, यहाँ पर आप formula टाइप कर सकते हैं अपना, या फिर जहाँ पर भी formula करना है वहाँ पर डबल क्लिक करेंगे और वहाँ पर formula एंटर करा देंगे। देन स्टेप टू है type equals to sign and then type the formula. अब आपको इक्वल्स टू का साइन लगाना है और उसके बाद formula अपना टाइप करना है, जो भी formula होगा आपका। Notice the color of the cell name typed in the formula and the corresponding color of the border that appears around the cell. अब आप नोटिस कर सकते हैं कि जैसे जैसे आप formula में सेल का रेफरेंस देंगे तो वहाँ पर सेल्स के जो बॉर्डर्स हैं जो आप सेलेक्ट करेंगे, जो भी रेफरेंस लेंगे, तो वहाँ पर बॉर्डर अलग-अलग कलर्स में अपेयर होना शुरू हो जाएगा। देखिए यहाँ देख सकते हैं आप, blue colour, red colour, green colour, इस तरह से अलग-अलग कलर आ जाएंगे। तो आप ये नोटिस कर सकते हैं कि जैसे जैसे आप formula में रेंज लेंगे सेल्स की, उस हिसाब से ये कलर चेंज करता जाएगा बॉर्डर के। देन स्टेप थ्री है when you finish entering the formula click yes next to the formula bar और प्रेस द एंटर की। अब जब आप अपना formula पूरा टाइप कर देते हैं, पूरा लिख लेते हैं, एंटर कर देते हैं, उसके बाद आपको formula बार के बराबर में यहाँ पर बिल्कुल पास में ही एक यस का मार्क होता है, उस पर क्लिक करना होता है। यदि आप इस पर क्लिक नहीं करना चाहते तो आप एंटर की भी प्रेस कर सकते हैं, दोनों ही काम सेम करेंगे और उसके बाद आपका formula एग्जीक्यूट हो जाएगा, उसका रिजल्ट आ जाएगा। इस तरह से आप एक formula एंटर करा सकते हैं। आगे देखिए टेक फैक्ट में बताया गया है a formula can be simple compound और कॉम्प्लेक्स formula और it can be a text formula. एक formula सिंपल कंपाउंड भी हो सकता है, कॉम्प्लेक्स formula भी हो सकता है, या फिर एक टेक्स्ट formula भी हो सकता है। A simple formula is an expression that is made up of numbers, arithmetic operators, cell addresses and parentheses. एक सिंपल formula में एक एक्सप्रेशन होती है जो numbers, arithmetic operator, cell address और पैरेंथेसिस से बनी होती है। जैसे कि यहाँ एग्जांपल में दिखाया गया है कि यहाँ पर देखिए इक्वल्स टू का साइन तो लगाना ही है, साथ में पैरेंथेसिस आ गई, दोनों साइड में पैरेंथेसिस है, एक ओपन पैरेंथेसिस है, एक क्लोजिंग पैरेंथेसिस है। देन यहाँ पर ए वन एड्रेस आ गया सेल का, एंड यहाँ पर ये ऑपरेटर आ गया, प्लस माइनस का जो होता है ये ऑपरेटर होता है। देन यहाँ पर सेल रेफरेंस है, देन अगेन यहाँ पर इस तरह से आपका दिखा दिया गया है कि ये सेल्स हैं और सेल के एड्रेस हैं और उन्हें जोड़ दिया जाएगा। A one, A two, A three में जो भी फिगर लिखी होगी वो ऐड हो जाएगी। नेक्स्ट है compound formula in expression that has more than one arithmetic operator. अब जो कंपाउंड formula होता है उसमें भी एक एक्सप्रेशन होती है, लेकिन उसमें क्या होता है, उसमें एक से अधिक अर्थमेटिक ऑपरेटर होते हैं। क्योंकि देखिए यहाँ पर अर्थमेटिक ऑपरेटर केवल एक है, प्लस का मार्क है, प्लस साइन है यहाँ पर केवल, और कोई नहीं है। तो इसमें एक से ज़्यादा अर्थमेटिक ऑपरेटर होते हैं, जैसे कि एग्जांपल में बताया गया है, इक्वल्स टू का साइन है, देन पेरेंथेसिस है, A one plus A two plus A three and साथ में मल्टीप्लीकेशन का मार्क लगा के फोर से मल्टीप्लाई भी कर दिया गया है। तो एक से ज़्यादा ऑपरेटर जब आ जाएंगे तो उसे कंपाउंड formula कहेंगे। And text formula adds character and string value and uses and symbol. अब जो टेक्स्ट formula होता है वो कैरेक्टर्स और स्ट्रिंग वैल्यू को ऐड करता है और एंड सिंबल को यूज करता है। एंड सिंबल, इसे एंड सिंबल बोलते हैं। एग्जाम्पल में आप देख सकते हैं इक्वल टू का मार्क है, ए वन एड्रेस दे दिया सेल का, देन मल्टीप्लिकेशन का मार्क है, ऑपरेटर आ गया, देन कोटेशन मार्क है एंड देन एंड का मार्क आ गया और उसके बाद बी वन दे दिया। इस तरह से ये हमारा हो जाता है टेक्स्ट formula. अब यहाँ नीचे बताया गया है the cell will display the formula result and not the formula. अब देखिए जो सेल में हम formula लगाते हैं वो formula हमें रिजल्ट देता है, ना कि फॉर्मूले का डिस्प्ले करता है। मीन्स जब हम formula लगाएंगे, जैसे कि यहाँ पर ये formula बताया गया कंपाउंड formula, जब हम ये लगाएंगे तो ये डिस्प्ले में नहीं आएगा, इसका रिजल्ट डिस्प्ले में आएगा, जो भी इसका आंसर होगा। In case you change data within the cell range that the result will automatically change. अब इन केस आप डेटा को चेंज कर देते हैं, जो सेल रेंज आपने ली है, जैसे A one, A two, A three या सेल रेंज ली गई है, यदि इसमें डाटा कुछ लिखा हुआ है और उस डेटा को आप चेंज करते हैं तो ऑटोमेटिकली आपका रिजल्ट भी चेंज हो जाएगा, क्योंकि जब वहाँ पर जो डिजिट थी वो चेंज हो गई तो जो भी डिजिट आप डालेंगे उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर आंसर दिखाएगा। तो देखिए कितना आसान हो जाता है कि एक बार हमने एक formula लगा दिया, उसके बाद कोई भी डिजिट डाल के आप उसका आंसर चेंज कर सकते हैं। टेक हेल्प में यहाँ पर कुछ हेल्प की गई हमारी। Instead of typing the cell address click the cell. Cell address को टाइप करने के बजाय आप सेल पर क्लिक भी कर सकते हैं। This method is called pointing. इस मेथड को पॉइंटिंग कहा जाता है। जैसे कि अभी ऊपर बताया गया कि सेल एड्रेस लिख दीजिए A one, A two, A three, लेकिन यहाँ पर बताया गया है कि यदि आप नहीं लिखना चाहते तो उसकी बजाय आप क्या कर सकते हैं, सेल पर क्लिक कर दीजिए जिस भी सेल का आपको एड्रेस चाहिए। दिस मेथड को क्या बोलते हैं, pointing. After typing equals to sign do not type the cell address. Equal to का जो मार्क है, जो सिंबल है, उसे लगाने के बाद आपको क्या करना है, आपको सेल एड्रेस को टाइप नहीं करना है, जस्ट क्लिक द सेल, केवल सेल पर क्लिक करना है जिस भी सेल का आपको एड्रेस चाहिए। The status bar will display a status of point. Status bar आपके स्टेटस ऑफ पॉइंट को डिस्प्ले करेगा। Then type an operator and click the other cell. उसके बाद आपको क्या करना है, ऑपरेटर को टाइप करना है और दूसरे सेल पर क्लिक करना है। Continue the same till you are done. ऐसा तब तक करते रहें जब तक आपका काम पूरा ना हो। Press the enter key to see the result. उसके बाद जब आप कंप्लीट कर लें तो आपको एंटर की प्रेस करनी है तो आपको रिजल्ट मिल जाएगा। स्टूडेंट्स, यहाँ तो हमने थ्योरिकल थोड़ा समझ लिया कि Excel में किस तरह से हमें formula लगाना है, बट अभी हम Excel एक बार खोलना सीख लेते हैं, किस तरह से हमें ओपन करना है वो हम प्रैक्टिकली समझ लेते हैं। तो मैं आपको यहाँ बताना चाहूँगी, ऑफिस 2016 का Excel, माइक्रोसॉफ्ट Excel 2016 आप सीखेंगे और ओपन करना भी सीखेंगे। तो उसके लिए हमें क्या करना है, उसके लिए हमारे पास टू मेथड्स हैं ओपन करने के। फर्स्ट मेथड है कीबोर्ड के द्वारा और सेकंड मेथड है माउस के द्वारा। तो पहले मैं आपको कीबोर्ड के द्वारा बताती हूँ। कीबोर्ड में हमारे सामने विंडो बटन होता है, बहुत साइड होता है, लेफ्ट में भी और राइट में भी। कोई भी विंडो बटन आप प्रेस कर सकते हैं, उस पर विंडो का मार्क बना रहता है, उसे हम प्रेस करेंगे। जैसे ही हम प्रेस करेंगे तो यहाँ पर हम टाइप कर सकते हैं Excel, E X C E L. जैसे हम लिखेंगे तो यहाँ पर देखिए Excel का ये आ जाएगा और इस पर हम क्लिक कर देंगे। और जैसे ही हम Excel पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमारे सामने Excel ओपन हो जाएगा। देखिए ये इंटरनेट से मेरा अपडेट हो गया है Excel और ये 2019 में अपडेट हो गया है, तो ये तो बहुत ही अच्छा है। आप 16 सीख रहे हैं, साथ में 19 भी सीखेंगे। 16 और 19 में ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, थोड़ा बहुत डिफरेंस है, बाकी सेम है। तो अभी हम होम पर जाते हैं या ब्लैंक वर्कबुक यहाँ पर आ जाता है, इस पर भी जा सकते हैं। तो हम यहाँ पर ब्लैंक वर्कबुक में जाते हैं। जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर ब्लैंक वर्कबुक ओपन हो जाएगी और इस तरह से यहाँ पर हमारे सेल्स आ जाएंगे। और साथ के साथ यहाँ हमारा ये टैब आ जाता है, फाइल टैब। ये देखिए ये फाइल टैब आ जाता है, home tab, insert tab, page layout tab, formula tab, data review tab, view tab, help tab and tell me what you want to do, ये भी आपका आ जाएगा इसमें। एंड साथ में यहाँ पर हमारे कुछ ग्रुप्स आ जाएंगे। हर एक टैब में अपने अपने ग्रुप्स होते हैं, वो सभी ग्रुप्स आप देख सकते हैं, जैसे clipboard group, font group, alignment group, number group and उसके नीचे हमारा ये आ जाता है formula बार। ये देखिए ये formula बार है, यहाँ पर हम formula टाइप कर सकते हैं। यहाँ पर हमारे Cell की रेंज आती है। जैसे ही हम किसी Cell पर भी जाएंगे, देखिए मैं यहाँ पर जाती हूँ, मैं इसे जूम कर लेती हूँ थोड़ा। देखिए जूम हो गया है और अब आप देखेंगे कि यहाँ पर ये Cell एड्रेस बता रहा है ए वन एंड जैसे ही मैं यहाँ पर क्लिक करूँगी तो ये बता रहा है C three, C three A one, ये सब क्या है ये मैं आपको समझाती हूँ। देखिए ये है हमारे columns A B C D E F G H, ये सारे कॉलम्स हैं और ये हमारी रोज़ आ जाती हैं। तो इस तरह से ये कॉलम्स और रोज़ आ जाते हैं। तो यहाँ पर जब हम एड्रेस देखते हैं तो देखेंगे सी कॉलम बता रहा है, ये देखिए सी लिखा हुआ है ना, तो सी तो कॉलम है एंड थर्ड रो है, इसलिए यहाँ पर सी थ्री दिखा रहा है। जैसे ही मैं सी फोर पर जाऊंगी तो ये सी फोर दिखाएगा। यदि मैं बी फोर पर जाना चाहती हूँ तो यहाँ पर बी फोर लिखेंगे। और यदि मैं यहाँ से भी चेंज करना चाहती हूँ, मैंने यहाँ पर लिखा ए सिक्स और एंटर किया तो देखिए ए सिक्स पर चला जाएगा, ए ये कॉलम है हमारा एंड सिक्स रो हो जाएगी। सो, इस तरह से हम यहाँ पर एड्रेस में जा सकते हैं। सो स्टूडेंट्स अब हम इसमें एक सम का formula लगा के देखते हैं। उसके लिए हम कुछ सेल्स में कुछ डिजिट्स लिख लेते हैं। मैं यहाँ टाइप कर देती हूँ digits 67, 89, 90 and 45। अब हम इन्हें टोटल करना चाहते हैं, सम करना चाहते हैं इनका। तो हमने क्या किया, हम कहीं भी किसी भी सेल में जहाँ पर भी हमें सम करना है, सपोज मुझे यहाँ सम करना है तो मैंने यहाँ पर इक्वल्स टू का साइन लगाया, देखिए इक्वल्स टू का साइन आ गया। देन यहाँ पर ब्रैकेट लगाया, पेरेंथेसिस जिसे बोलते हैं। सो यहाँ पर हम सेल एड्रेसेस देंगे। सेल एड्रेसेस किस तरह से देंगे देखेंगे, यहाँ पर कौन कौन से सेल एड्रेस हैं हमारे। देखिए बी कॉलम है और बी में थर्ड रो पर है तो बी थ्री यहाँ पर आ जाएगा, बी थ्री एंड उसके बाद हम ऑपरेटर लगाएंगे यानी प्लस का साइन लगाएंगे, ऑपरेटर प्लस है। देन नेक्स्ट है बी फोर, क्योंकि बी फोर में लिखा हुआ है तो यहाँ पर हम लिखेंगे बी फोर, देन प्लस का साइन लगाएंगे। देखिए कलर चेंज होता जा रहा है, आप देख रहे होंगे। एंड देन हम यहाँ पर लिखेंगे बी फाइव, क्योंकि नेक्स्ट बी फाइव है। और देखिए सेलेक्ट भी हो गया। आप यहाँ देखेंगे कि यहाँ पर अपने आप ही एक चारों तरफ बॉर्डर आता जा रहा है कलरफुल। जो कलर यहाँ पर आएगा वो उससे अटैच हो जाएगा। देखिए यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पर्पल है तो यहाँ भी पर्पल आ गया, रेड है तो यहाँ भी रेड आ गया। सो, इसके बाद हम प्लस का साइन लगाएंगे अगेन एंड उसके बाद हम लिखेंगे बी सिक्स। ये देखिए सभी सेलेक्ट हो चुके हैं। अब हम यहाँ पर पेरेंथेसिस को क्लोज करेंगे एंड देन एंटर कर देंगे तो देखिए यहाँ पर इसका टोटल आ जाएगा। और जैसे हम इस पर डबल क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पर ये सेलेक्ट हो रहे हैं। और देखिए यहाँ formula बार में भी formula आ चुका है, जो यहाँ पर लिखा होगा वो formula बार में भी आ जाएगा। अब हम बाहर क्लिक करते हैं, दूसरे मेथड से भी हम इसमें करके देखते हैं जिसमें कि सेल रेंज लेंगे हम। तो उसमें हम जो पॉइंटिंग के द्वारा होता है, टेक हेल्प में हमने पढ़ा था, इक्वल टू का साइन लगाएंगे, पेरेंथेसिस लगाएंगे और यहाँ पर फर्स्ट वाला जो हमारा डिजिट है उसे सेलेक्ट करेंगे और जैसे ही करेंगे तो यहाँ पर देखिए अपने आप ही इस सेल का एड्रेस आ गया है। अब यहाँ पर हम प्लस का मार्क लगाएंगे, देन अगेन हम क्लिक करेंगे, फिर से प्लस का मार्क लगाएंगे, देन अगेन क्लिक करेंगे, then plus and then again then plus. और उसके बाद अब प्लस नहीं लगाना, हमें इसे बंद करना है एंड पेरेंथेसिस को क्लोज करना है एंड देन एंटर। तो देखिए इसका आंसर सेम आ जाएगा। अब आप यदि किसी भी फिगर को यहाँ चेंज करते हैं तो ये ऑटो चेंज हो जाएगा दोनों में। देखिए मैं यहाँ पर करती हूँ, यहाँ पर मैं कर देती हूँ 54 एंड देन आप देखिए इफेक्ट, जैसे ही हमने यहाँ पर कोई डिजिट चेंज की तो यहाँ पर ऑटोमेटिकली इफेक्ट हुआ और वो अमाउंट कम हो गई। यदि मैं यहाँ करती हूँ 100 तो देखिए यहाँ पर अब ये बढ़ जाएगा। और यहाँ भी हम कर देते हैं 200 तो देखिए यहाँ पर जैसे ही हम कुछ भी चेंज करेंगे तो उस सेल रेंज में चेंज करते ही हमारे formula पर इफेक्ट हो जाएगा। और इस formula को देखने के लिए मैंने आपको बताया है कि डबल क्लिक करेंगे। और यदि आप यहाँ पर क्लिक करके अब formula लिखने के बाद एंटर भी कर सकते हैं और यहाँ पर ये यस का मार्क है, इस पर क्लिक भी कर सकते हैं, दोनों सेम वर्क करते हैं। आई होप स्टूडेंट्स आपको ये वीडियो क्लियर हो गया होगा। If you have any query so you can comment me in the comment box. Next video में नेक्स्ट टॉपिक के साथ अगेन आपसे मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।